विश्व वनि जीव जन्तु दिवस के आसर पर SBI के DZM PC वरूर ने कहा कि जिस तरह समाज में इंसान का होना ज़रूरी है उसी प्रकार जीव जन्तु का भी होना ज़रूरी है जीव जन्तू को की जो प्रजातियां है वह जीवित रहें जिसे पर्यावरन को भी सनरक्षित किया जा सके उन्होंने कहा कि यह देखा जा रहा है कि विकास के दौर में पेड़ पौधो तथा वनो का कटान जारी है इसके बाद भी वर्तमान सरकार वनी जीव जन्तू तथा वनो पर विसेज ध्यान दे रही है डीजियम ने कहा कि देश में टाइगर की संक्या खत्मोरिक के कागार पर पहुँच गई थी तथा पेड़ पौदो वो हर्याली को भी बढ़ावा मिल सके इस सम्मन्द में गुरिपूर नियूस से बात करते हुए SBI के DZM PC बरूर ने कहा यहां पी देवलप कर रहा हुए पर देखा जातों बनों के संक्या भी कापी घट रही है अब एक आप सब अच्छा एप देने काम करना है आप आज वर्ल्ड वाइलाफ डे है वन्य जीव जन्तु दिवस जो है और ये हमारे एको सिस्टम के लिए हमारे अर्थ के लिए बहुत इंपोर्टेंट है कि जैसे मानव जाती है वैसे ही जो बाकी जो प्रजातियां है जीव जन्तु ओंकी वो भी जिन्दा रहे वो भी अच्छे से रहे जिससे कि एक हमारा जो बैलेंस है इंवार्मेंट का बना रहे यह बहुत ज़रूरी है कि यह बैलेंस बना रहे हैं हो क्या रहा है कि हमारी विकास की दोड में हम लोगों ने जंगल को खतम करना सुरू कर दिया है जंगल में इंवार्मेंट हो रहा है जिससे कि बहुत सारी प्रजातिया जो है वो या तो लुप्त हो गई है या लुप्त हो सकती है अच्छी बात ये है कि अभी हमारी सरकारों ने दुनिया भर की सरकारों में ये जागरती आ गई है हमारी बहुत सारी संस्थाओं में जागरती आ गई है बहुत सारे इंडीज्वल्स है वो भी इस पर काम कर रहे हैं और इनका सरंग्षन जो है वो अभी चल रहा है ह हमारी यहां विजरी टाइगर्स आलमोस्ट खतम हो गये थे लेकिन आज जिस धंग से हमारी बहुत सारी संस्थाओं ने हमारी सरकार ने टाइगर कंजर्वेशन का जो काम किया उससे आज हमारे पास में इतने टाइगर्स हैं जो कभी नहीं थे पहले तो यह जो वन्ने जीव यह आज है इसके आज के दिन हम सब को कोशिश करनी काईए कि हम जहां कई भी वाइड लाइफ ार्स कौटे तो करना चाहिए और जहां कई पे उनके रहने के लिए उनके जो हाविटीट है जंगल है अगर हम जंगल कृरेंड करेंगे तो जंगली जानवर डेफेनिटली बड़ावादेंगे